नमस्कार, स्वागत आप सभी का सिलसिला बाजारों का मैं मैं हूँ आपके साथ अखिलेश राठी और सिलसिला बाजार का मैं आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूँ यहाँ पे कम्युनिटी बाजार का अपडेट। जानेंगे कि आज सोमवार के दिन हफ्ते के पहले कारोबारी दिन कम्युनिटी बाजार कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है। इस कारोबारी सप्ताह कम्युनिटी बाजार का रुझान बीते कारोबारी सप्ताह के मद्देनजर कैसा रह सकता है, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम यहाँ पे नॉन agri कम्युनिटीज़ में सोने और चांदी से। तो जैसा कि आज हम देख रहे हैं कि सोना इस वक्त इंटरनेशनल मार्केट में 1818 डॉलर पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, हरे निशान पर है। सिल्वर की बात करें तो सिल्वर भी 23 डॉलर पर ट्रेड करती नजर आ रही है। देख रहे हैं कि सोने चांदी की कीमतों में एक बढ़त का दौर देखने को मिल रहा है, एक बढ़त देखने को मिल रही है। दरअसल डॉलर में हमने जो कमजोरी बनते देखी है बीते कारोबारी सप्ताह से, डॉलर में जो गिरावट आई है उसी का सपोर्ट सोने चांदी की कीमतों पर देखने को मिल रहा है। दूसरा, अब जिस हिसाब से ओमिक्रॉन के कोरोना के जो मामले लगातार बढ़ते नज़र आ रहे हैं, लगातार दिन प्रतिदिन भारत में और विदेशों में जो कोरोना के मामलों में इजाफा देखने को मिल रहा है, उसकी वजह से भी हम देख रहे हैं कि सोने चांदी की जो सेफ हेवन डिमांड है, जिसको सुरक्षित निवेश मांग भी कहते हैं, उसमें बढ़ोतरी देखने को मिली है, जिसकी वजह से सोने चांदी की कीमतों में उछाल देखने को मिला है। उसी का असर हम आज सोने चांदी की कीमतों में पड़ता हुआ देख रहे हैं। और सोने चांदी में अभी डॉलर में गिरावट जो देखने को मिली है, लगभग दो महीनों के निचले स्तर पर बताया जा रहा है, एट मंथ्स लो, यानी कि दो महीने के निचले स्तर पर डॉलर बताया जा रहा है, जिसका असर सोने चांदी की कीमतों पर देखने को मिल रहा है। इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर अब कच्चे तेल की, तो देख रहे हैं कि डब्ल्यू टी I तिरासी डॉलर पर है, ब्रेंट crude oil छियासी डॉलर पर ट्रेड करते नजर आ रहे हैं। हम देख रहे हैं कि डब्ल्यू टी I और ब्रेंट crude oil दोनों ही हरे निशान पर ट्रेड करते नजर आ रहे हैं। दोनों की कीम-, कीमतें काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बनी हुई हैं। आपको बता दें कि कच्चे तेल का जो बाज़ार है उसमें अभी जो डिमांड है वो थोड़ी कम बताई जा रही थी कि कच्चे तेल की जो डिमांड है वो कम देखने को मिल सकती है, क्योंकि अब ज़्यादातर जो देश विदेश हैं वहाँ पर लॉकडाउन जैसी स्थिति है, कई जगह पर वर्क फ्रॉम होम भी लौटा है, जिसकी वजह से हमने देखा था कि आ, कच्चे तेल की जो डिमांड है उसमें कमी देखने को मिली थी। हम देखते हैं कि जब भी लॉकडाउन वाली परिस्थिति लगती है तो पेट्रोल डीजल की जो कंजप्शन है, जो खपत है, वो थोड़ी कम हो जाती है। और पेट्रोल डीजल की खपत के साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि आ, ये जो एयरलाइंस हैं, जो हवाई जहाज़ के थ्रू आना जाना होता है, जो ट्रांसपोर्टेशन होती है, जेट ईंधन होता है, वो भी उसकी खपत भी कम हो जाती है। उसी का असर हमने कच्चे तेल की कीमतों पर पड़ता हुआ देखा था। लेकिन उसके बावजूद देख रहे हैं कि कच्चे तेल की जो कीमतें हैं उनमें अभी एक बढ़त देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि चाइना कच्चे तेल की जो रिजर्व्स हैं वो थोड़े रिलीज़ कर सकता है, थोड़े बाज़ारों में निकाल सकता है। चाइनीज़ न्यू ईयर पे, जिसको ल्यूनर न्यू ईयर भी कहा जाता है, जिसकी वजह से थोड़ा कच्चे तेल की कीमतों पर दबाव बनता नज़र आ सकता है। लेकिन हम देख रहे हैं कि अभी हाल फिलहाल में कच्चे तेल की कीमतों में तेज़ी ही देखने को मिल रही है। अभी सप्लाई बाधित हो रखी है कुछ जगहों से, जिसकी वजह से कच्चे तेल की कीमतों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। और अभी भारत में भी लॉकडाउन नहीं लगा है कहीं भी। हालांकि कुछ पाबंदियां हैं, सख्ताई ज़्यादा बढ़ गई है पहले से, कोरोना के मामले पहले से आ रहे हैं, लेकिन ये जो बड़े राज्यों में जो चुनाव होने हैं उनके मद्देनज़र अभी लॉकडाउन वाली स्थिति कहीं भी देखने को नहीं मिल रही है। हालांकि केसेज हैं, लेकिन सरकार ने अभी तक लॉकडाउन नहीं लगाया है चुनावों के लिए। बात करें यहाँ से अगर अब basemetals की, तो basemetals में देख रहे हैं कि कॉपर इंटरनेशनल मार्केट में 4.4 डॉलर पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। एम सी एक्स जिंक देख रहे हैं दो सौ सतासी रुपये पर है। एम सी एक्स निकल सोलह सौ चौंतीस पर, एम सी एक्स लेड देख रहे हैं एक सौ नब्बे पर। देख रहे हैं कि basemetals की जो कीमतें हैं यहाँ पर अच्छी खासी तेज़ी की ओर कारोबार करती नज़र आ रही हैं। निकल के अंदर आज भी सोलह सौ के ऊपर ही ट्रेड देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि निकल के जो स्टॉक है उसमें कमी देखने को मिली है और 2007 के हाईएस्ट पे इस वक्त निकल देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से देख रहे हैं कि निकल का बाज़ार तेज है। निकल की जो इन्वेंट्रीज हैं उनमें कमज़ोरी बनने की वजह से निकल की कीमतों में आज तेज़ी देखने को मिल रही है। बात करें यहाँ से अगर कॉपर की, तो कॉपर में भी हल्की फुल्की सी नरमी बनती नज़र आई है। कॉपर प्राइसेस ईस्ट। आपको बता दें कि चाइना की जो economy है वो लगभग पाँच दशमलव दो फीसदी दो हज़ार बाईस में कम रह सकती है, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि कॉपर में थोड़ी हल्की गिरावट बनती नज़र आई है इस सेंटीमेंट की वजह से आज। और ये भी लेकिन जहाँ पे 2022 में 5.2 परसेंट की economy स्लो बताई जा रही है चाइना के अंदर, वहीं 2023 में स्टीडी बताई जा रही है, यानी कि ठीक ठाक बताई जा रही है। लेकिन अब ये वक्त ही बताएगा कि चाइना की economy कैसी रह सकती है आगे जाके भविष्य में। लेकिन अभी हाल फिलहाल में चाइना की इकोनॉमिक ग्रोथ का जो रेट है वो 5.2 परसेंट डाउन बताने हो 5.2 परसेंट डाउन जाने की वजह से इकोनॉमिक ग्रोथ का जो इकोनॉमिक ग्रोथ का जो रेट है 5.2 परसेंट डाउन जाने की वजह की आशंका के चलते कॉपर में देख रहे हैं कि आज एक गिरावट वाला रुझान देखने को मिल रहा है। कॉपर एक लाल निशान पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। निकल हमने देख ही लिया कि 2007 के लो पर बनता नजर आ रहा है। निकल की कीमतों में अभी गिरावट देखने को मिल रही है। कॉपर में भी गिरावट है। एल्यूमिनियम की बात करें, आपको बता दें एल्यूमिनियम की कीमतों में तेज़ी देखने को मिली है, क्योंकि बिजली की जो कीमतें हैं यूरोप के अंदर उनमें बढ़ोतरी देखने को मिली। यूरोप में बिजली की कीमतों में जो बिजली दर है उसमें बढ़ोतरी देखने को मिली है। पावर कट ज़्यादा देखने को मिला है यूरोप के अंदर, जिसकी वजह से एल्यूमिनियम की कीमतों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर लेड की, तो एम सी एक्स लेड देख रहे हैं 190 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, एक सौ नब्बे रुपये पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। जिंक में भी हल्की सी मामूली सी करेक्शन है, लेकिन जिंक का बाज़ार आज थोड़ा ठीक ठाक भी देखने को मिल सकता है। बाकी basemetals का असर जिंक के ऊपर भी तेजी के तौर पर देखने को मिल सकता है। दो सौ सतासी रुपये पर इस वक्त ट्रेड करता नज़र आ रहा है। तो ओवरऑल basemetals का, का जो ट्रेड है आज हफ्ते के पहले कारोबारी दिन पॉजिटिव ही देखने को मिल रहा है। कॉपर हो, निकल हो, आज basemetals में ठीक ठाक बढ़त देखने को मिल रही है। कच्चे तेल भी ठीक ठाक देखने को मिल रहा है और gold सिल्वर में भी आज तेज़ी ही देखने को मिल रही है। और हो सकता है कि बाज़ार यहाँ से थोड़ा और उठता हुआ नज़र आ जाए, क्योंकि अभी डॉलर की कीमतों में, आ, डॉलर, डॉलर में जो गिरावट बनती नज़र आई है उसका असर सोने चांदी की कीमतों पर और पूरे कम्युनिटी मार्केट पर पड़ता नज़र आ सकता है। तो ये तो बात करी थी हमने यहाँ पे नॉन agri कमोडिटीज़ की। फिलहाल सिलसिला बाज़ारों का मैं अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन अब कहीं जाएगा नहीं, क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार ही बना रहेगा Market Times TV पर।